श्री गनेशा या नमाहा, ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है, चंदरमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्थिती लेकर आती है, और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारी रोज के जिवन को बहुत जादा प्रभावि यानि आपकी राशी में ही रहेंगे जी हाँ चंदरमा की ये पोजिशन आपके लिए काफी अच्छी रहेगी इसका मतलब ये दिन आपके लिए बहुती बढ़िया जाने वाला है इस समय में आपकी हर इच्छा, हर मनोकामना पूरी हो सकती है सुबे से ही आप उत्साह में रहेंगे जोश से भरपूर रहेंगे अगर आपके कोई काम पेंडिंग है तो ये सही वक्त है उन कामों को पुरा करने के लिए इस दिन आपका मन पसंद रहेगा, टेंशन फ्री रहोगे पॉजिटिव सोच के साथ आज की दिन की सुरवात होगी इस दिन आपको कोई बड़ी खुशकबरी भी मिल सकती है जी हाँ कुछ ऐसी खुशकबरी मिल सकती है जिसकी आप या तो वेट करेते या तो आपने उसके बारे में सोचा भी नहीं था इस समय में आपको पारिवारिक सुक मेलेगा परिवार में भी कोई बड़ी खुशी इस समय में आने की संभावना है ये समय नोकरी करने के लिए उत्तम है जी हाँ नोकरी पेशा लोगों के लिए समय बढ़िया रहेगा इस समय में अगर आपको निवेश करना है पार्टरशीप में बिजनस करते हैं तो बिजनस पार्टरशीप से भी आपको बढ़ी आलाब होगा इस समय में आपकी मैरिड लाइफ मदूर रहेगी घर परिवार में प्यार और शांति का माहूल रहेगा परिवार के साथ घुमने फिरने के लिए खुशिया मनाने के लिए आपके पार्टनर से, परिवार से आपको पूरा सहयोग इस समय में मिल रहा है। ये समय यात्राय करने के लिए भी बहतरीन हैं। जी हाँ दोस्तों अगर यात्राय करनी हैं तो आप जरूर कर सकते हैं क्योंकि इस समय में यात्राय आपके लिए लाबकारी रहेगी। बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते है या आपके प्रोपेशन के लिए आपको कही जाना पड़ता है तो आपके लिए समय शुब है, यात्राय है आपके लाबकारी रहेगी दोस्तो लव लाइफ में इस समय में रोमेंटिक माहौल रहेगा लव लाइफ के लिए दिन काप ही अच्छा है अगर भविश्य के निर्ने लेना चाहते हो या आपने प्यार का इजहार करना चाहते हो तो समय आपके लिए अनुकुल है, सफलता मिल सकती है इस समय में आपके pending काम पूरे होंगे, काम करने की आपकी जो गती है वो बढ़ेगी, आपकी लगबग सारी चाय इस समय में पूरी हो सकती है, आपको प्रयास करना होगा, अगर हम कर्म करते हैं तो ही हमें फलकिया पिक्षा करनी चाहिए, गर बैठे बैठे बिना कुछ किये क कोई भी काम नहीं हो सकता। खरीदधारी करने के लिए समय अनुकूल रहेगा, तो इस समय आप शौपिंग कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज खरीदना चाहते हैं तो वह भी खरीज सकते हैं, शौपिंग करने के लिए ये समय बहुत बढ़िया हैं। दोस्तो ये समय होगे वैसे रिजल्ट्स आप ला सकते हो मेहनच जारी रखना ज़रूरी रहेगा नोकरी के क्षेत्र में भी आपको प्रशंसा मिलेगी आपका किया गया काम लोगों को दिखाई देगा मित्रों के बीच आपका उठना बैठना इस समय में हो सकता है जी हाँ इस समय में आप का प्रफाव में गंबिरता रहेगी इस समय में आप लोगों को जोडने में अपने काम लोगों से निकलवाने में और लोगों को एट्रैक्ट करने में कामयाब हो सकते हैं ये समय आपके लिए हर प्रकार से शुब है लगबग हर क्षेत्र में आपको इस दिन सफलता मिल सकती ह इस दिन को मंगलमई तरीके से व्यतित कीजिए। इस दिन आपका स्वास्थे भी अच्छा रहेगा, आप एनरजेटिक रहोगे, स्वस्थ और मस्त रहोगे। उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे। इस दिन का पूरा लाब उठाए। इस दिन आपके लिए औरेंज रंग क ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के कुछ ज़रूरी बात ये विडियो में आगे बताई गई है तो फिडियो आगे ज़रूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भागय का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भागय उसका प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तों काफ या चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उनके रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी पाड़ जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते है लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते है घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगा ही ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है, तरकी ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद.